नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके आए आज हम सब जानते हैं एक आज माई हुई और शदी जो की शुगर का रामबान इलाज करती है जिहां आज कल हर घर में इसके मिल जाएंगे कारण क्या है कारण है हमारी दिन चर्या में परिवर्तन और दूसरा बड़ा कारण है हमारे भूजन में घुश चुकी अशुद्धियां जिनको हमने तो शुद्ध किया नहीं और आने वाली पिढ़ी को भी यहीं सोगात देकर मर जाना चाहते हैं ताकि वो तो हर मरीज को अपना कर देखना ही चाहिए दोस्तों आज शुगर रोग मानवता के लिए एक नासूर भन गया है एलोपैथी में हजारो रूपए की दवाएं लोग खाते खाते ठके जा रहे हैं पुरुशों या इस्त्री दूनों में यह रोग बहुतायत से पाया जाता ह ऐसे में सबसे तिवर और अनूठे इस शुगर नाशक महायोग को एक बार जरूर प्रयोग करें आईए जानते हैं इसके प्रयोग के बारे में सबसे पहले तो जानते हैं कि इस प्रयोग को करने के लिए आपको सबसे जरूरी जो समगरिया चाहिए वो कितनी और क्या चाहि 250 ग्राम चाहिए होगा आपको बादाम चाहिए होगा आपको 250 ग्राम यहने की 200 ग्राम भुने हुए चने चाहिए होंगे आपको 200 ग्राम इंद्रजों दो प्रकार के होते हैं पहला है इंद्रजों शीरी और दूसरा है इंद्रजों तलक या कड़वा आपको इंद्रजों तल कि आजकल कई तरह के आते हैं किसी किसी में से तो आजकल पहले ही तेल निकाल लिया जाता है बहुत गड़बर जाला चल रहा है दुनिया में कभी कभी अच्छे से अच्छे प्रयोग में रिजल्ट ना मिलना इसके पीछे भी मिलावत या कम गुणवत्ता का समान ये कारण होता है भुने हुए चने में ये साउधानी रखनी है कि ये छिलके वाले लेने हैं आपको जैसा अभी तक हमने आपको बताया इस प्रयोग में प्रयोग होने वाले सामान के बारे में अब बात करते हैं इस योग की यह प्रयोग बहत चमतकारी है और अनेको रोग्यों पर आज माया गया है आप इस नुस्खे के रिजल्ट का अंदाजा यू लगा सकते हैं कि अगर इसको उसकी मातरा से ज्यादा लिया जाए तो शुगर इसके सेवन से लो होने लगती है बादाम को इस वजह से शामिल किया गया यह शुगर रोगी की दुरपलता कमजोरी सब दूर कर देता है और इसमें चने को इंद्रजो की कड़वाहट थोड़ी कम करने के लिए मिलाया गया है अब आये जानते हैं इंद्रजो से शुगर का घरेलू नोस्खा बनाने और सेवन की विधि के बारे में तीनों चीजों को अलग-अलग कूट लीजे थोड़ा दूरदोरया पाउडर बनाये और कांच के जार में रख लीजे खाने के बाद एक चाय वाला चमच एक दिन में क्यों एक बार खाएं सादे जल से अगर आप दोस्तों में से कोई शुगर रोग से ग्रस्त हो तो स्वेम इस योग का सेवन कर नया जिवन पाएगा अगर कोई आपका अपना शुगर रोगी है तो उसे यह योग शेयर करके नया जिवन गिप्ट में दीजिए सभी दोस्तों से यह अनुरोध है कि यह जो हमारा वियो है इसको आप अपने खास करके डाइबीटिज पेसेंट्स जो भी आपके मित्र या संबंधी कोई भी हो उनको जरूर शेयर करें और बताए ताकि अधिक सधिक लोग इसका लाप उठा सकें अब देखते हैं कि यह प्रयोग किन रोग्यों पर लाप प्रत्सावित होगा यह प्रयोग उन रोग्यों पर बेहद असर करेगा जिनको इंसुलीन नहीं लगती हो अगर इंसुलीन लग रही होगी उन रोग्यों पर ये न पूरुष सभी को समान रूप से होने लगी है इसलिए इससे छुटकारा पाने के लिए ये थी आज के हमारी आउश्रद ही आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हमाँ आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतो पूर्चान कारी को ले करके तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों